नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg 2.0।
saptahikRashifal 1 सितंबर से 7 सितंबर तक का वक्त आपके लिए कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। पहले समझते हैं सितंबर के महीने की शुरुआत में ग्रहों की स्थिति क्या कहती है। देखिए, बुध 4 सितंबर को सिंह राशि में गोचर करेंगे, मंगल मिथुन राशि में रहेंगे, देवगुरु वृषभ राशि में है, शुक्र कन्या राशि में, शनिदेव अपनी ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ में, इसके साथ ही राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में विराजमान रहेंगे। अगर हम राजयोग की बात करें तो इस सप्ताह शनि से शश नामक महापुरुष राजयोग बनेगा। नीच भंग राजयोग का निर्माण भी इस सप्ताह होगा और शुरुआत में गुरु चंद्रमा की युति से गज केसरी राजयोग का निर्माण भी होगा। तो इसी आधार पर जानते हैं ये सप्ताह कैसा रहेगा। तो मेष राशि वालों, इस सप्ताह काम की अधिकता रहेगी और सोमवार और मंगलवार का जो दिन है वो आपके लिए थोड़ा अनुकूल रहेगा। भाग्य का साथ मिलेगा, इनकम बढ़िया रहेगा, लेकिन शत्रु विरोधी दबे भी रहेंगे। समस्याएं कम होंगी, दूसरों का सहयोग भी मिलेगा, संतान से सुख मिलेगा। पर जो बुधवार गुरुवार का दिन है, भाई बहन से सपोर्ट प्राप्त होगा, लेकिन मन में अज्ञात भय चिंता रह सकती है। शुक्रवार शनिवार का समय उत्तम है, सभी कार्य समय पे संपन्न होंगे। अगर हम आपके स्वास्थ्य की बात करें तो इस सप्ताह स्वास्थ्य को लेकर सावधान रहें। अगर आप खुद को शारीरिक मानसिक रूप से स्वस्थ रखना चाहते हैं तो दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें, ध्यान करें और अपने स्वास्थ्य को बेहतर करने के लिए खान पान का भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। अगर आप अपने धन को कहीं निवेश करना की योजना बना रहे हैं तो कोई भी ऐसा वैसा कदम मत उठाइएगा कि आपके पैसे फंस जाएं। तो ऐसे में किसी की बातों में आकर कहीं भी इन्वेस्ट करने से बचिए और नहीं तो आप फंस जाइएगा। किसी भी तरह का धन का निर्णय लेने से पहले किसी से सलाह लें, फिर आप कहीं इन्वेस्ट करें। पुराना कोई कोर्ट कचहरी का मामला था तो आपको यहाँ पर बहुत हद तक सफलता मिलेगी, मामला आपके पक्ष में आ सकता है। मेहनत और धैर्य आपके लिए सबसे बड़ा पूंजी होगा। स्वयं को चुस्त दुरुस्त महसूस करेंगे। इस समय आपको ये समझने की आवश्यकता है, एक अस्थायी अव्यवस्था है जिससे बाहर निकलने के लिए आपको खुद को बेहतर करना होगा। सकारात्मक सोच बनाए रखें, आत्मसम्मान को कम ना होने दें।
अब देखिए, शनिदेव के एकादश भाव में कारण होने के कारण करियर में उन्नति होने के शुभ समाचार मिलेंगे। अगर करियर को लेकर प्रयासरत हैं, कुछ नया सीखने को मिलेगा। लाभ उठाकर आप आगे बढ़िए, तमाम चुनौतियों के लिए तैयार रहें। जो विद्यार्थी हैं, घर से दूर जाकर पढ़ाई कर रहे हैं, वो बेहतर प्रदर्शन करेंगे, अच्छा मौका मिलेगा। बीच-बीच में घर वालों की याद आएगी, जिस कारण से थोड़ी पढ़ाई में रुकावट हो सकती है, लेकिन स्वयं को उच्चतम सीमा तक मेहनत करने के लिए तैयार आपको खुद करना है। और व्याकुलता को शांत करें, अपनों से बातें करें। मानसिक शांति बनाए रखने के लिए आपको थोड़ा सा राहु को प्रसन्न करना चाहिए। इस सप्ताह कम से कम पांच बार रोज कभी भी ओम नांग राहवे नमः इस मंत्र का जप कर लीजिएगा और माथे पर या कलाई में हल्दी का तिलक लगाएं तो शांति मिलेगी। अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो रिश्तों में सुधार आएगा। अविवाहित हैं तो विवाह तय होने के योग भी इस सप्ताह बने हुए हैं। कुछ घनिष्ठ मित्रों से किसी तरह का कोई मनमुटाव ना हो, इसका ध्यान रखिएगा और साथ ही किसी से विवाद ना हो, इसका भी ख्याल रखें। इन चीज़ों से आपका मनोबल गिरेगा, मन टूटेगा, तो इन चीज़ों से बचें। साझेदारी में काम बिल्कुल भी ना करें, आपके लिए शुभ नहीं होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।